हेलो जैन दोस्तों, मैं Rahul Singh, Rahul WiFi Study में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश पीटी परीक्षा जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं 24 अगस्त यानी परसों दिन मंगलवार को दो पालियों में आयोजित होनी है। अब युवाओं के मन में एक बहुत बड़ी चिंता ये सता रही है कि आखिरकार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने कोई स्टैंडर्ड नहीं तय किया है, कोई एक कट ऑफ नहीं निर्धारित किया है कि किन अभ्यर्थियों का चयन लेखपाल भर्ती के लिए यानी सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों के लिए आ, जो है सिलेक्शन होगा। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं लगभग आठ हज़ार के आसपास पोस्टें हैं और इस 8000 पोस्ट के लिए लगभग 20 गुना अभ्यर्थी बुलाए जाएँगे। कितना? 20 गुना अभ्यर्थी बुलाए जाएँगे। ऑलमोस्ट एक लाख सत्तावन हज़ार कैंडिडेट को चयन किया जाएगा लेखपाल भर्ती के लिए। कितना? एक लाख सत्तावन हज़ार के आसपास अभ्यर्थी अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा बीस लाख तिहत्तर हज़ार में से। कितने? बीस लाख तिहत्तर हज़ार में से एक लाख सत्तावन हज़ार अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा लेखपाल भर्ती के लिए। अब यहाँ सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि सौ नंबरों का आपका ये क्वेश्चन पेपर होगा। कितने? सौ नंबर का होगा, है ना? आपको पता होगा बीस नंबर का सबसे ज़्यादा जो आपको पता होगा डीआई होगी, दस नंबर का अनसीन पैसेज होगा हिंदी से, आपके पाँच नंबर इंग्लिश से, पाँच नंबर रीजनिंग से, और लगभग तीस से पचास नंबर पचास नंबर के आसपास टोटल आपका जो है वो आपका इतिहास, भूगोल और आपके जो है संविधान, सामान्य विज्ञान, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सामान्य जानकारी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, करंट अफेयर के दस नंबर पूछे जाएंगे। हम इन सब चीज़ों के में चर्चा करेंगे, लेकिन चैनल पर नया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लीजिए ताकि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चैनल की पल पल की अपडेट मैं आपको Rahul WiFi Study के माध्यम से सबसे पहले प्रोवाइड करा सकूं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक लाख सत्तावन हज़ार अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा इस परीक्षा में। अब ये बनता है कि कितना नंबर हम लाएं कि इस परीक्षा के लिए क्वालिफाई कर पाएँ। देखिए 20 लाख में से एक लाख सत्तावन हज़ार अभ्यर्थी का चयन बहुत भारी होता है, यानी बहुत ज़्यादा होता है। एक लाख सत्तावन हज़ार से ज़्यादा अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा लेखपाल भर्ती के लिए जब, तो कहीं न कहीं आप मुख्य परीक्षा के लिए यानी लेखपाल भर्ती के लिए तो एक लाख सत्तावन हज़ार बीस लाख में से बहुत ज़्यादा होते हैं फ्रेंड्स, इस चीज़ को आप मान लीजिए। मैं आपको बताना चाहता हूँ इस परीक्षा में कोई भी परीक्षा हो, जी हाँ, कोई भी परीक्षा हो जो आपकी ग्रुप सी लेवल की होती है, ग्रुप बी लेवल की होती है, तो मैं जहाँ तक जान पाता हूँ उसमें लगभग जितने भी फॉर्म पड़े होते हैं कंपटीशन वास्तव में 20 से 30 परसेंट युवाओं के बीच यही सीरियस कैंडिडेट होते हैं। और कुछ लोग तो जब दस पंद्रह दिन बचा होता है तब पढ़ाई करने जाते हैं, कुछ लोग तो वैसे ही एग्जाम देने निकल पड़ते हैं। तो ये मान के चलिए जब बीस से तीस परसेंट जो है युवा अगर हम मान लें तीस ही परसेंट मान ले तो आपको पता होना चाहिए तो लगभग पाँच से छः लाख अभ्यर्थियों में जो है मेन कंपटीशन होगा और उनमें से लगभग एक लाख सत्तावन हज़ार अभ्यर्थियों को जो है कॉल किया जाएगा, यानी मुख्य परीक्षा के लिए लेखपाल भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। अब यहाँ महत्वपूर्ण चीज़ यही है कि नंबर की बात किया जाए तो नंबर मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, आप देखिए पेपर, अगर पेपर इजी टू मॉडरेट रहा तो ये मान के चलिए आप लगभग पैंसठ नंबर कटाव जाने वाला है after minus marking general category का। कितना? पैंसठ मार्क, पैंसठ परसेंट मानिए या फिर पैंसठ मार्क मानिए, यानी सौ नंबर का आपका क्वेश्चन है। नब्बे मिनट आपको दिए जाए, दो सॉरी एक सौ बीस मिनट दिए जाएंगे। तो जनरल कैटेगरी अगर इजी टू मॉडरेट पेपर रहा तो सिक्सटी फाइव क्वेश्चन आप जरूर करके आइएगा। कितना? सिक्सटी फाइव ओवरऑल अगर आप सिक्सटी फाइव जनरल कैटेगरी, इसी प्रकार से आप दो नंबर, चार नंबर ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस का कम कर लीजिएगा। पेपर अगर इजी रहा, क्या पेपर अगर इजी रहा तो ये मान के चलिए सत्तर नंबर, सॉरी हाँ सत्तर नंबर कटाप जाने के पूरे चांसेस हैं। कितने? सत्तर नंबर। पेपर अगर इजी रहा तो लेखपाल भर्ती के लिए जिन अभ्यर्थियों का आफ्टर माइनस मार्किंग सत्तर नंबर बन रहा होगा वही लेखपाल भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। ये मैं पूर्व अनुभव के आधार पर बता रहा हूँ, जो लेखपाल, जो यूपी ट्रिपल एस सी की भर्ती परीक्षाएं हो पाई हैं उनके पेपर को लेवल को ध्यान में रखते हुए। पेपर अगर ज़्यादा कठिन रहा, मॉडरेट टू हार्ड रहा, जी हाँ, चांसेस यही हैं कि मॉडरेट टू हार्ड पेपर आपका रहने वाला है। और इस स्थिति में आपका जो पेपर कटाफ जाने वाला है जनरल कैटेगरी के, मान के चलिए ऑलमोस्ट जो कटाफ होगा वो पचपन नंबर होगा। कितना? लेखपाल भर्ती के लिए पचपन परसेंट यानी पचपन नंबर आपका अगर मॉडरेट टू हार्ड पेपर हुआ तो पचपन नंबर जनरल कैटेगरी का कटाफ जाएगा। इसी प्रकार से आप OBC, S T, S E W S महिला का कटाफ कम कर सकते हैं, है ना। तो ये मान चलिए आप अगर इतने नंबर पार हैं जो मैं पेपर के लेवल के लेकर के बताया, जो पूर्व अनुभव मेरा जो है यूपी ट्रिपल एस सी की परीक्षाओं को लेकर के मैं उसके आधार पर बता रहा हूँ। अगर पेपर आपका इजी रहा तो सत्तर नंबर आपका माइनस मार्किंग आपका सही होना चाहिए। अगर पेपर मॉडरेट रहा तो कम से कम सिक्सटी फाइव आपको लेखपाल भर्ती के लिए नंबर लाना ही लाना होगा। अगर पेपर इजी रहा तो सत्तर नंबर जनरल कैटेगरी को आपको लाना ही पड़ेगा, तभी आप लेखपाल भर्ती के लिए उन एक लाख सत्तावन हज़ार से ज़्यादा भर्तियों में आपका चयन हो पाएगा और लेखपाल भर्ती की आप परीक्षा दे पाएंगे, जो सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर नवंबर में आनी है। कब? नवंबर में ये आनी है, है ना। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी फ्रेंड्स, और परीक्षा आपकी परसों, आई होप तैयारी आपकी पूरी ही हो चुकी होंगी और आपने सेंटर वगैरह के बारे में पूरी जानकारी ले भी लिया होगा। तो जैसा भी कुछ और भी मुझे जानकारी मिलती रहेगी मैं आपको देता रहूँगा। पेपर का लेवल कैसा आएगा मैं आपको सीधे अपडेट भी करूंगा, फर्स्ट पाली को लेकर के हो, कल भी इन्फॉर्मेशन होगा तो मैं यूपी ट्रिपल एस सी की इन्फॉर्मेशन आपको लगातार प्रोवाइड कराऊंगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स खबर अच्छी लगी हो तो जरूर वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।